नगर निगम सोलन में मेयर डिप्टी मेयर और पार्षदों का चुनाब जनता द्वारा कर लिया गया है। नगर निगम की कारे पढ़नाली पर भी के सबाल खड़े किये और कहा कि कोबिड के समय में जो प्रबंध नगर निगम को करने चाहिए थे बहुत सी दिकते लोगों को जेलनी पड़ रही है। पहले उस कशेतर को सैनिटाइज करता था लेकिन बिंडमना यह है कि नगर निगम के पास केबल दो सैनिटाइज की मशीने हैं जिसमें से एक मशीन शमशान घाट में उप्योंग मिलाई जा रही है और केबल एक मशीन के सहारे सत्रह बार्डों को सैनिटाइज किया जा रहा है ऐसे में सभी शेतर चैनिटाइज नहीं हो पा रहे हैं उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार का रविया नगर निगम के प्रति उदास हीन नजर आ रहा है क्योंकि एक माहा बीतने के बाद भी नगर निगम मेयर और डिप्टी मेयर की अभी तक शप्त तक नहीं करवाई गई जिसकी बज़े सोलन के विकास को लेकर महतपुर्ण निडने नहीं ले पा रहे हैं अभी तक नहीं हुई है ना ही मेयर और डिप्टी मेयर की जिस कारण जो है वो अपना पदभार नहीं संभाल पा रहे हैं और करोना जैसी विपरीत परिस्थितियों के अंदर भी हम जो नगर निगम में काम करने के लिए असमर्थ हैं उसका कारण ये है कि जब तक मेयर और अपने पदपर ही नहीं बैठेंगे तब तक पारशद चुने हुए पारशद लोग कैसे काम करेंगे वो चाहे कॉंग्रेस के हों वो चाहे भाजपा के हों तो वो किस तरह से कारे पर नाली चल पाएगी ये बहुत मुश्किल काम है मेरा सरकार से विनर्व निवेदन है कि जल्द से जल्द जो चार नगर निगम हिमाचल परदेश के अंदर नहीं बनी है, उसमें मेयर और डिप्टी मेयर की शपत कराई जाए, ताकि वो सुचारू रूप से पूरे सोलन और अन्य जगाओं पर जो है, वो कारे कर सके, दूसरा मैं कहना चाहूँगा, कि जो हमारी सैन करने के लिए बचा हुआ है, या कहूं मैं तो ना के बराबर बचा हुआ है, यही कारण है कि सोलन में सैनिटाइजेशन की प्रक्रिया है, वो बहुत धीमी हो रही है, और आपने देखा जब पिछली बार भी करोना काल था, तो फायर बिर्गेट के अंदर बजारों को सैनि निगम में आता है, जो की अभी तक नहीं आया हुआ है, और मात्र नगर निगम के पास दो मशीने ऐसी हैं, जो स्प्रे कर सकती हैं, तो दो मशीनों से जसमें से एक भी जो है वो मुर्धगार चम्भा घाट में लगी हुई है, और मात्र एक टीम बोपूरे शेहर को कर रही मुहलों का घरों का सेनिटाइज होना बहुत ज़रूरी है, जिसमें इस समय सोलण जो है, वो बहुत पीछे चलाए, और उसका कही ना कही जो एक कारेन है, वो मेर और डिप्टी मेर की शपत ना होना, और उनका सुचारो रूप से पत भार ना समभालना भी, वो इसका कारण है